नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे इस यूट्यूब चैनल में। और आज हम जानने वाले हैं कि झारखंड के number one engineering college BIT Sindri Dhanbad में एडमिशन कैसे लिया जाता है और इसके लिए क्या प्रोसेस है। साथ ही इसमें कौन सा एंट्रेंस एग्ज़ाम दे के इस कॉलेज में एडमिशन लिया जाता है। तो चलिए इस वीडियो में हम डिटेल्स में जानेंगे। तो अगर हम बात करें इसके लिए कौन सा एंट्रेंस एग्ज़ाम दिया जाता है, तो इसके लिए दिया जाता है जेई मेंस का एग्ज़ाम। जी हाँ, जेई मेंस का एग्ज़ाम आपको देना होगा, जिसे कि कंडक्ट करवाती है नेशनल टेस्टिंग एजेंसी, जिसे कि हम शॉर्ट में एन टी ए भी बोल सकते हैं, एन टी ए भी बोल सकते हैं। तो इसके एग्ज़ाम देने के बाद जो है आपको जो है एक, एक आपका परसेंटाइल जारी किया जाएगा कि आपने कैसा परफॉर्मेंस किया। अगर आप इसमें अच्छा परफॉर्मेंस करते हो, आप अच्छा नंबर लाते हो, तो आपको एक अच्छी परसेंटाइल मिलेगी। और उसी के बेसिस पर एक जो अदर जो एजेंसी है, एक साइट है, उसका नाम है जे सी सी बी। जी हाँ, जिसे हम शॉर्ट में Jharkhand combined entrance competitive examination board भी बोलते हैं, जिसे कि पहले जो है यही जो है Jharkhand combined entrance competitive examination board ही जो है इंजीनियरिंग कॉलेज में एडमिशन के लिए एग्ज़ाम कंडक्ट करवाती थी, पर दो चार साल पहले से जो है वो अब करवाने लगी है एन टी ए, यानी कि जेई मेंस के थ्रू अब एडमिशन हो रहा है। तो जैसे ही आप जेई मेंस में क्वाली मतलब कि पास हो जाते हो अच्छे रैंक से, अच्छे परसेंटाइल से, उसके बाद जे सी सी बी की साइट पर एक नोटिस जारी किया जाएगा, जिसमें कि आपको एप्लीकेशन फॉर्म भरने के लिए कहा जाएगा। आप जैसे ही एप्लीकेशन फॉर्म भरते हो उसके बाद एक नोटिस निकाला जाएगा जिसमें आपका सी एम एल रैंक होगा। तो एप्लीकेशन फ़ी कितनी लगती है इसके लिए, तो अगर हम एप्लीकेशन फ़ी की बात करें तो इसमें जो आप जो फिल करोगे एप्लीकेशन फ़ी, उसके लिए आपको जो अमाउंट है वो पाँच सौ रुपये देना होगा। उसके बाद जे सी सी बी आपका एक सी एम एल रैंक जारी करेगी और सी एम एल रैंक जारी होने के बाद जो है आपको चॉइस फिलिंग करना होगा, यानी कि काउंसलिंग करना होगा। आप काउंसलिंग करने के बाद आप जैसे ही चॉइस फिलिंग करते हो काउंसलिंग में, आपको वहाँ पे फाइव हंड्रेड रुपीज़ फिर से देने होंगे। और जैसे ही आपका जो चॉइस फिलिंग हो जाता है और आपको BIT Sindri अलॉट हो जाती है, तो आपको जो है अपना सीट लॉक करने के लिए एक हज़ार रुपये देना होगा। जी हाँ, अब सीट लॉक कैसे करें, कौन सा ब्रांच मिला है, तो कौन से कितने ब्रांच है BIT Sindri में, इस पर भी मैं अभी आपको बताने वाला हूँ। तो अगर हम इसमें ब्रांच की बात करें BIT Sindri में, तो इसमें टोटल टेन ब्रांच है। पहला ब्रांच का नाम है कंप्यूटर साइंस इंजीनियरिंग, दूसरा IT engineering, तीसरा इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग, चौथा इलेक्ट्रिकल एंड कम्युनिकेशन इंजीनियरिंग, और पांचवे की बात करें तो उसका नाम है मैकेनिकल इंजीनियरिंग, छठा सिविल इंजीनियरिंग और सातवां जो है वो है सातवां है माइनिंग इंजीनियरिंग, आठवां मेटलर्जी और नौवां केमिकल इंजीनियरिंग और दस नंबर पर है प्रोडक्शन इंजीनियरिंग। ये सारे इंजीनियरिंग के जो ब्रांचेस है वो अवेलेबल है इस कॉलेजेस में। और इसी के थ्रू जो है आपको चॉइस करना है कि आपको कौन सा इंजीनियरिंग करना है और जैसे ही आपको सीट अलॉट होता है आपको लॉक करके एक हज़ार फ़ी पे कर देना है। अब बात कर लेते हैं कि इसमें जो है एनुअल फ़ी क्या लगती है, एनुअल फ़ी जो है इसका वो क्या लगता है। अगर हम एनुअल फ़ी की बात करें तो वो जनरल, उसके बाद ओबीसी और ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के लिए जो है वो सात हज़ार सात सौ बत्तीस रुपये जो है पर एनम का फ़ी है। वहीं एस सी एस टी के लिए एक हज़ार नौ सौ सत्तावन रुपये और गर्ल्स और टी एफ डब्ल्यू के लिए मात्र बत्तीस रुपये ही जो है इसका एनम फ़ी रखा गया है। जी हाँ, ये काफ़ी आश्चर्यजनक है कि गर्ल्स के लिए सिर्फ और सिर्फ बत्तीस रुपये में आप बीटेक कर सकते हो एक साल, मतलब कि पूरा बीटेक नहीं, बीटेक कितना में हो जाएगा अगर बत्तीस रुपये के भाव से चार साल के लिए देखो तो बहुत ही मतलब डेढ़ सौ से दो सौ रुपये में आप बीटेक कर लोगे। तो अगर हम बात करें स्टूडेंट फंड फ़ी की तो ये भी आपको देना होगा। जी हाँ, स्टूडेंट फंड फ़ी एक भी एक होता है जो कि एनम में देना होता है, आपको पर ईयर देना होता है और इसका जो फ़ी है वो छः हज़ार एक सौ पचास रुपये जनरल ओबीसी और ईडब्ल्यूएस स्टूडेंट के लिए। वहीं एस सी एस टी के लिए भी छः हज़ार एक सौ पचास रुपये और गर्ल्स के लिए भी छः हज़ार एक सौ पचास। ये जो है एनम फ़ी सेम ही रहता है। और एनम फ़ी जो है वो सात हज़ार एक सौ पचास रुपये था, बट एक हज़ार रुपये जब आप सीट लॉक करते हो उसी समय ले लिया जाता है, इसलिए आपका एक हज़ार कम होके छः हज़ार एक सौ पचास रुपये रह जाता है। अब जो ये जो डिटेल्स थी मैंने अभी आपको बता दिया। उम्मीद करता हूँ कि आपको जो वीडियो है वो अच्छी से समझ में आ गई होगी जो क्या एडमिशन प्रोसेस होने वाला है। तो सबसे पहले आपको जो है जेईई मेंस का एग्ज़ाम के लिए आपको फॉर्म अप्लाई करना है जो कि जनवरी और अप्रैल के मंथ में आती है। जी हाँ, जनवरी या अप्रैल के मंथ में के बीच में ही आती है ये फॉर्म, उसे आप अप्लाई कर सकते हो। और या तो फिर ये ईयर में दो बार आती है। जेईई मेंस का जो फॉर्म है वो एक साल में दो बार आती है, तो इसे आप अप्लाई कर सकते हो। उसके बाद आपको जो है जेसीसीबी के थ्रू काउंसलिंग करवाना होगा, तब जाके आपका BIT SINDRI में एडमिशन हो जाएगा। और ये जो BIT SINDRI है और ये काफ़ी पॉपुलर है। इसमें कैंपस की बात करें तो बहुत सारे कैंपस आते हैं और बड़े-बड़े कंपनियां जो हैं इसमें पार्टिसिपेट करती है। तो वीडियो आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को ऑल पर प्रेस कर लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।